आज का वर्दान मनन शक्ति द्वारा बुद्धी को शक्ति शाली बनाने वाले मास्टर सर्व शक्ति मान भवा आए इस वर्दान का स्वरूप बने ओम शाथे स्वयम को देखे मैं आत्मा और मेरी तीन शक्तिया दिखे मन के संकल्पों को बुद्धी में समाई स्मृतियों को और इन दोनों के आधार पर बने संसकारों को इतने जन्मों और विभिन कर्मों के कारण देह और दुनिया की स्मृतियों के कारण माया के विभेन प्रभावों के कारण व्यार्थ संकल्प न चाहते भी आ जाते हैं फिल करें के दिव्य बुद्धी दाता ज्यान का सागर शिव बाबा ज्यान की शक्तिशाली किर्णों से मन और बुद्धी को श्रेष्ट संकल्प और श्रेष्ट स्मृतियों से शक्तिशाली बना रही है स्विकार करें इन शक्तिशाली दिफ्धे अलोकिक किर्णों को समाले अंदर तक शिव बाबा ने इस ब्रामभण जीवन में हमें अनेक अलोकिक टाइटल दिये है स्मृति में लाएं इन टाइटल्स को मैं आत्मा ब्रामभण सु फरिष्टा बनने वाली हो ऐसी फरिष्टा जो सदा मन और बुद्धी से उपराम है जिसका देह और दुनिया से कोई रिष्टा नहीं जो सदा लाइट सर्व बोजों से हलकी और सदा माइट शक्ति शाली है स्मृति में लाएए और इस टाइटल की गहराई में चली जाएए अपने संपून स्वरोप को प्रत दिन विभिन टाइटल्स से सजाते रहे और उनके मनन और मन्थन से बुद्धी को पवित्र शक्ति शाली बनाते रहे फील करे हर एक टाइटल इश्वरी ज्यान का प्रतेक पॉइंट बुद्धी को पवत्र शुद्ध दिफ्य बना रहा है शक्ति शाली बना रहा है बुद्धी स्पष्ट और स्वच्छ होती जा रही है इतनी शक्ति शाली कि माया के किसी भी रूप का व्यक्तियों के किसी भी कर्म का मेरे मन और बुद्धी पर प्रभाव नहीं पड़ सकता मेरी सर्व कर्मिंद्रिया मेरे नियंत्रण में हो गई है अंतर की ये शक्ति मेरे मन को व्यर्थ से मुक्त सर्वसमर्थ बना रही है मेरे मेरे रूस अम्रित्वेले शिव बाबा द्वारा दिये गए शक्तिशाली टाइटल्स को सुर्थी मिलाती हो उनके गहराई में जाकर मनन कर स्वरोप बन जाती हो मैं इश्वर्य शक्ति और टाइटल्स से सजी होई अपनी सुक्ष्म शक्तियों को शक्तिशाली बनाने वाली मास्टर सर्व शक्तिवान हो ओ म्श्वर्य शक्तिशाली अ ओक्तिशाली वाल-खिक त्याथ। क्तिशाली शक्तिशाली खाय। थालब्स कर दे座 कर देवान हो